Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, दिन के तीन बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं जिसमें MPPSC मेंस के अलग-अलग टॉपिक्स को हम लोग यहां डिस्कस करते हैं। तो आज भी एक इंपॉर्टेंट industry के ऊपर हम सेशन लेने वाले हैं जिसमें हम cotton textile industries के बारे में पढ़ने वाले हैं, मतलब सूती वस्त्र उद्योग जिनको कहा जाता है। तो cotton textile industries का काफ़ी दबदबा है एमपी के अंदर, तो इनके सारे रीजंस भी समझेंगे और कहाँ-कहाँ पे ये प्लांट स्टैब्लिश किए गए थे, कब से ये दौर चालू हुआ कि जब से यहाँ पर cotton textile industries को स्टार्ट किया गया है, तो सारी चीज़ें डिटेल में कवर करेंगे। तो शुरू करेंगे हमारा सेशन किसके बारे में, तो cotton textile industries of Madhya Pradesh को देखते हैं। इसके अलावा कोई भी डाउट्स हैं तो इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इस लेक्चर में दिए गए क्वेश्चन का आंसर आपको कहाँ लिखकर भेजना है, तो इस मेल आईडी पर या टेलीग्राम ग्रुप से आप जो है इस लेक्चर की पीडीएफ भी डाउनलोड कर लेंगे। तो शुरू करेंगे हमारा सेशन जिसमें हम लोग क्या बात करेंगे, तो हम cotton textile industries की बात करेंगे। अगर हम बात करें cotton textile industry, तो भाई cotton textile industry एक ऐसी industry है जिसको बताया जाता है कि भाई ये सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती है। मतलब रेलवेज में एम्प्लॉय बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसके अलावा अगर हम रेलवेज को देखें तो रेलवेज आ जाता है टर्शरी सेक्टर में, क्योंकि वो क्या है, वो आपको देता है एक तरीके से सर्विस सेक्टर है। लेकिन जहाँ पे प्रोडक्शन होता है और एक, एक ऐसी industry जो किसके ऊपर डिपेंड कर रही है, एग्रीकल्चर पे डिपेंड कर रही है, कृषि पर निर्भर कर रही है, तो इस उद्योग को कृषि आधारित उद्योग कहा जाता है। ये कैसा industry है, तो इसको कहा जाएगा कृषि आधारित उद्योग, मतलब आपका एग्रो बेस्ड industry है। अब एग्रीकल्चर का ही तो प्रोडक्ट है क्या, cotton. अब इस cotton से आप क्या करते हो, textile बनाते हो। तो ये जो textile है cotton textile, तो cotton से textile बनाने का जो प्रोसेस है industries के थ्रू, उसको कहा जा, क्या कह दिया जाता है, उसी को कह दिया जाता है cotton textile industry. मतलब हिंदी में अगर इस शब्द को देखा जाए तो सूती वस्त्र उद्योग। तो हम किसकी बात कर रहे हैं, सूती वस्त्र उद्योग की। तो cotton textile industry की अगर हम बात करें तो बहुत सारी ये जो industry है ये बहुत प्रिविलेंट है इंडिया के अंदर, और आज से नहीं ब्रिटिशर्स के टाइम से है। मतलब मैनचेस्टर को खड़ा करने में इंडिया का बहुत बड़ा काम है। मैनचेस्टर कहाँ पर है, तो आपका यूरोप में है, लेकिन मैनचेस्टर की फैक्ट्री चल कैसे पाई, उसको रॉ मटेरियल कहाँ से मिला, तो भाई वर्ल्ड में जो अच्छी कॉटन्स होती है वो तीन ही जगह होती है, या तो अमेरिका में होती है, या आपका अफ्रीका में होती है इजिप्ट के आसपास, और तीसरी इंडिया में होती है। तो भाई इंडिया से पूरा का पूरा रॉ मटेरियल कहाँ जाता था, इंग्लैंड जाता था, और वहां पर industries में बनता था। तो मैनचेस्टर जो है, मतलब जैसे कि हम हर, हर तरह की industries पढ़ रहे हैं, तो रोजाना industries जब मैं पढ़ाता हूं तो मैं आपको बताता हूं कि इस industries के कारण क्या थे, तो उसमें एक रॉ मटेरियल भी एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। तो भाई इंग्लैंड के अंदर क्या होता था, इंडिया से जो है cotton जाता था, सूत सूती वस्त्र जो होते थे, मतलब कपास जाता था और वहाँ पर उसको cotton में कन्वर्ट किया जाता था और वहाँ से कपड़े बनकर इंडिया में आ, आते थे और यहाँ पर बेचे जाते थे। तो किसानों से यहाँ पर ज़बरदस्ती cotton उगवाया जाता था और यहीं से रॉ मटेरियल इंग्लैंड जाकर वहाँ से रेडीमेड मटेरियल यहाँ पर आकर बेचा जाता था। तो ये पूरी चीज़ें कॉलोनिज्म में देखने मिलती है कि जब हमारे पास, जब हम भारत एक उपनिवेश हुआ करता था ब्रिटिश का, तब ये सारी चीज़ें हुई। तो उस समय ही बहुत सारे cotton textile मिल भी इंडिया में स्टैब्लिश किए गए। ये क्वेश्चन भी अभी हाल ही में आया हुआ था कि भाई ये जो है सबसे पहली cotton मिल जो है कहाँ स्टैब्लिश की गई थी। तो ये आ, आप में से किसी को पता है इंडिया में सबसे पहली cotton मिल कहाँ पे स्टैब्लिश की गई है? इसका आंसर किसी को पता हो तो बताइए। Good afternoon everyone. तो देखिए, देखते हैं इस industry के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट industry है हमारे Course पॉइंट ऑफ व्यू से और इससे रिलेटेड फैक्ट्स बहुत आते हैं। तो देखा जाए तो 1818 में बताया जाता है फोर्ट ग्लॉस्टर, ये कहां पर है? तो फोर्ट ग्लॉस्टर बंगाल के अंदर ये फैक्ट्री चालू की गई थी, लेकिन ये अनसक्सेसफुल रही। इसके बाद नेक्स्ट जो है 1855 के पास सी एन दीवार ने इसको ओपन किया था, कहां पे? मुंबई में। तो मुंबई में 1855 में सबसे पहला सक्सेसफुल ओपन किया गया था। नहीं नहीं, सूरत में नहीं किया गया था। cotton textile को आप देखेंगे तो मुंबई में पहला तो आपको बंगाल में मिलेगा, मतलब बंगाल जो था वहां पे खोला गया था। उसके बाद आपको मिलेगा कि ये कहाँ पे खोला गया, मुंबई में खोला गया। अब ये जो है उस समय काफी रॉ मटेरियल इंडिया में हुआ करता था, तो यहाँ पर भी मिल्स को चालू किया गया था। साथ साथ इंग्लैंड में भी जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो रहा था, औद्योगिक क्रांति हो रही थी, उसमें भी मदद कर रहा था। तो इसलिए उस समय भी वहां पर देखने मिलता है कि बहुत ज्यादा प्रिविलेंस था। अगर आज हम देखेंगे तो आज Madhya Pradesh की बात करें तो थर्ड नंबर है प्रोडक्शन में, मतलब कपास उत्पादन में Madhya Pradesh का कौन सा नंबर आता है? थर्ड नंबर आता है। और ये जो है एक ऐसी industry है जो बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती है, तो ये रोजगार भी देने वाला उद्योग है, एम्प्लॉयमेंट भी देती है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इंडिया में बहुत सारे cotton मिल्स जो हैं या cotton प्लेसेस हैं, जैसे हमारे यहाँ अहमदाबाद को अगर हम माने, मुंबई की बात करें, कानपुर की बात करें, कोयम्बटूर की बात करें, और एमपी में जब बात की जाती है तो एमपी में मेनली इंदौर की बात की जाती है, जहाँ पे cotton textile industries को स्टैब्लिश किया गया है। तो हमारे इंडिया में बहुत सारी प्लेसेस हैं जैसे अहमदाबाद, सूरत, मुंबई, इंदौर, कानपुर, कोयम्बटूर, मदुरई। तो ये अलग अलग प्लेसेस हैं जहां पर बहुत ज़्यादा जो textile industries हैं या cotton textile industries हैं, इनका प्रिविलेंस है। हमारा तो बेसिकली आज फोकस किसके ऊपर है, एमपी के ऊपर है। तो एमपी में भी अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो industries देखने मिलेंगी आपको वो कहाँ पर देखने मिलेंगी, वो भी आपको इस मालवा बेल्ट पे ही मिलेगी। और इंदौर को जो मिनी बॉम्बे कहा जाता है उसकी एक सबसे बड़ी वजह है cotton textile industries के लिए। तो cotton textile industry जो है इसके कारण जो इंदौर है उसको मध्य प्रदेश का क्या कहा जाता है, कमर्शियल कैपिटल। जैसे इंडिया की कमर्शियल कैपिटल क्या है, तो मुंबई है। इंडिया की कमर्शियल कैपिटल हम मुंबई को कहते हैं। वैसे ही आपका एमपी की जो कमर्शियल कैपिटल है, कमर्शियलाइजेशन का क्या मतलब होता है, तो कमर्शियलाइजेशन जहां से बहुत ज़्यादा हमको पैसा आता है, राजस्व राजधानी जिसको भी कहा जाता है, रेवेन्यू कैपिटल भी जो है वो आपकी इंदौर है। ऐसी इंडिया की मुंबई है। और इसमें बहुत बड़ा जो योगदान है, बहुत बड़ा जो बैकग्राउंड है वो किसके कारण है, तो cotton textile industries के कारण है। इसके अलावा हम इसको मिनी मुंबई भी बोलते हैं या मिनी बॉम्बे बोला जाता है, मिनी मुंबई या मिनी बॉम्बे। तो ये भी इसलिए बोला जाता है क्योंकि उसके पीछे भी जो कारण है वो है cotton textile industries का। तो इंदौर को cotton textile industry के तौर पर जाना जाता है Madhya Pradesh में। अगर आप यूपी जाएंगे तो वहाँ कानपुर है, आप गुजरात जाएंगे तो वहाँ अहमदाबाद है, सूरत है, महाराष्ट्र में मुंबई है, तमिलनाडु में कोयम्बटूर, मदुरई है। तो ये सारी जगह जो है आपकी cotton textile के लिए काफ़ी फेमस हो जाती हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाई सबसे पहला जो ब्रिटिशर्स के समय ट्राई किया गया था cotton textile, तो 1818 में फोर्ट ग्लस्टर को किया गया था, लेकिन अनसक्सेसफुल रहा था। बाद में 1855 में सी एन देवार ने बहुत अच्छे से मुंबई में इस industries को स्टैब्लिश किया। अब ऐसे ही हम बात करेंगे कहाँ पर, Madhya Pradesh के अंदर भी बात करेंगे। तो Madhya Pradesh में अगर हम देखते हैं तो भाई सबसे पहले एमपी के अंदर जो cotton textile industries आई, तो एमपी के अंदर cotton textile industries का आने का एक बहुत बड़ी वजह जो थी वो अगर आप मैप पर देखेंगे तो आपको मिलेगा कि एमपी का जो ये वाला पार्ट है यहाँ पर आपको 90% cotton textile मिल देखने मिल जाती है। यहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग cotton textile मिल्स यहीं पर देखने मिलती है 90%। तो cotton textile industries western part या मालवा वाले पार्ट में क्यों स्टैब्लिश ज़्यादा है, इसका भी रीज़न आपसे पूछा जाएगा। इसके अलावा एमपी में अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो एक्सपेरिमेंट था वो 1906 में किया गया था बुरहानपुर में।
जो कि इतना सक्सेसफुल नहीं रहा था ब्रिटिशर्स के टाइम। तो फिर 1907 में इंदौर के अंदर जिसको मालवा मिल कहा जाता है उसको ओपन किया गया था, जो कि काफ़ी सक्सेसफुल रहा। आज भी सबसे ज़्यादा जो हमने बात कर रहे हैं कि जो मालवा बेल्ट है उसके पास क्या है, 90% जो है cotton textile industries एमपी की यहीं पर आ जाती हैं। तो इसकी कोई ना कोई तो वजह होगी, क्या वजह होगी जिसके कारण इस बेल्ट पर इतनी industries खोली जाती थी। तो अगर हम बात करें तो हमारी कहानी वहीं से चालू हो जाएगी जिसको कहा जाता है रॉ मटेरियल। हम किसकी बात करेंगे? रॉ मटेरियल की, मतलब खुदरा सामान। कोई भी industries चाहिए तो उसके लिए क्या चाहिए आपको? रॉ मटेरियल चाहिए। अब रॉ मटेरियल cotton textile का क्या है, तो ये कैसी industry है? तो शुरू में ही हमने बात करी, ये एक एग्रो बेस्ड industry है। ये एग्रो बेस्ड है मतलब एक कृषि आधारित उद्योग है। अब जब हम कृषि आधारित उद्योग की बात करते हैं तो इसके अंदर क्या आ जाती है? तो कृषि आधारित उद्योग में आपको रॉ मटेरियल चाहिए। अब रॉ मटेरियल के लिए क्या चाहिए? इसके लिए, इसके लिए चाहिए cotton. तो भाई cotton के लिए एक चीज होती है जिसको कहा जाता है ब्लैक सॉइल। जो ब्लैक सॉइल है इसका एक नाम हो, होता है, इसको हम बोलते हैं ब्लैक cotton सॉइल। तो पहली जो वजह है ब्लैक cotton सॉइल, जिसको रेगुर सॉइल भी कहा जाता है, हिंदी में इसको काली कपासी मिट्टी कहा जाता है। तो ये जो चीज है, जो ब्लैक सॉइल होती है उस पर काफी प्रिवेलेंट होती है, मतलब जहां काली मिट्टी पाई जाएगी वहां पे cotton का प्रोडक्शन काफी ज्यादा होगा। तो बेसिकली एमपी का जो मालवा रीजन है ये ब्लैक सॉइल से ही घिरा हुआ है। तो यहाँ पर सबसे पहला जो रॉ मटेरियल होना चाहिए cotton, वो बहुत ज्यादा प्रिवेलेंट था, इसलिए 90% जो industries थी यहीं पर स्टैब्लिश की गई थी। आ, सर आप MPPSC की स्ट्रैटेजी के ऊपर एक वीडियो बना दीजिएगा। बिल्कुल उसको क्रिएट कर दूंगा। मैंने पुराने वीडियोस में भी मैंने बताया कैसे प्रीलिम्स को करना है, मैंने कुछ क्वेश्चन पेपर्स भी कराए थे आपको, मैंने प्लेलिस्ट भी एक शेयर की हुई है, टेलीग्राम ग्रुप पे भी की थी, कई बच्चों ने कहा था, उसमें देखिएगा। जब मेंस का पेपर हुआ था तो मैंने मेंस के पेपर भी कराए थे। इसके अलावा मैंने और भी बीच-बीच में जो है किस तरीके से प्रीलिम्स को टारगेट करना है कुछ चीज़ें बताई हैं, तो उनको भी फॉलो करिए। इसके अलावा अलग से भी मैं जैसे जैसे हम प्रीलिम्स के पास आएंगे नेक्स्ट वाले, तो कुछ चीज़ें मैं इस तरीके से कि आपको क्या-क्या करना है। देख, देखा जाए तो अभी हम जो भी चीज़ें पढ़ रहे हैं आपको, ये आपको प्रीलिम्स में हेल्प करेगी ज़रूर। इसके अलावा मेंस के हिसाब से भी हम चीज़ें डेवलप कर रहे हैं, तो प्रीलिम्स मेंस दोनों को ही लेकर मैं चल रहा हूं कि ताकि आपके प्रीलिम्स में भी जो aspirants हैं उनको भी कोई तरह की इश्यूज ना आए, तो हर तरीके के फैक्चुअल इन्फॉर्मेशंस भी क्लियर हों और क्लैरिटी के साथ क्लियर हों, केवल हमें फैक्ट रटने ना पड़े।
तो उसको भी करेंगे, बाकी इस पर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहली बात जो हम कर रहे हैं वो है रॉ मटेरियल की। तो रॉ मटेरियल जो cotton textile industries को चाहिए वो है cotton. और cotton इस रीजन में ज़्यादा क्यों होगा? क्योंकि यहाँ होती है ब्लैक सॉइल। तो ब्लैक सॉइल जो है, काली मिट्टी जो होती है, उसमें होता है टाइटेनीफेरस मैग्नेटाइट, और टाइटेनीफेरस मैग्नेटाइट के कारण इस कलर का होता है ब्लैक। और ब्लैक कलर में जो है सॉइल के अंदर cotton, शुगर केन, इसके अलावा सिट्रस फ्रूट मतलब खट्टे फल काफ़ी अच्छे होते हैं। तो ये सॉइल काफ़ी फेवरेबल होती है इस तरह की क्रॉप्स के लिए। तो यहाँ पर जो ये इंडस्ट्री सेटअप की गई उसमें एक बहुत बड़ी चीज़ ये थी। अब केवल क्या हमारे पास रॉ मटेरियल हो और उससे काम हो जाता है तो ऐसा भी नहीं होता है। रॉ मटेरियल के साथ और भी चीज़ें चाहिए होती हैं। जैसे एमपी में डायमंड होता है, लेकिन डायमंड प्रोसेसिंग सेंटर एमपी में नहीं है, तो हमारे यहाँ डायमंड industries नहीं है, हमें सूरत जाना पड़ता है प्रोसेसिंग कराने पड़ता है। तो हमारे यहाँ अगर कोई मिनरल मिल रहा है तो उसके साथ पूरा का पूरा अगर वहाँ पर कोई एक हब तैयार होगा, कोई textile पार्क तैयार होगा, तो उसके लिए क्या ज़रूरी है, वहाँ पर सारी व्यवस्थाएं ज़रूरी हैं, सारे जो भी आपकी फैसिलिटीज़ हैं वो ज़रूरी हो जाती हैं। तो केवल हम इस बेसिस पर नहीं बोल सकते कि हमारे यहाँ रॉ मटेरियल अच्छा होता था इसलिए हमने यहाँ स्टैब्लिश किया। इसके और भी कारण रहे कि हमारे यहाँ जो था वो पावर लूम्स और लूम्स भी जो है काफ़ी अमाउंट में है। पावर लूम का मतलब क्या होता है, तो आपने देखा होगा कि भाई एक चरखा होता है, चरखे से भी आपका क्या होता है, खादी बनाई जाती है। तो ऐसे ही जो मशीनों से आपका जो cotton लिया, कपास लिया और उससे धागा जो बनाया जाएगा, उससे कपड़ा जो बनाया जाएगा, वो किसकी हेल्प से किया जाता है, तो पावर लूम से। तो हमारे यहाँ लूम इंडस्ट्री और पावर लूम इंडस्ट्री, ये दोनों ही, लूम इस तरीके से बनाना और पावर लूम इंडस्ट्री, इन सारी चीज़ों की काफ़ी ज़्यादा जो है मात्रा हुआ करती थी, काफ़ी ज़्यादा अमाउंट हुआ करता था। आज भी अगर आप बुरहानपुर में चले जाएंगे तो बुरहानपुर के लगभग मोस्टली घरों में आपको लूम, पावर लूम देखने मिल जाएगी। तो ये जो चीज़ है ये भी तो बहुत हेल्प करती है कि जब तक आपके पास रॉ मटेरियल के साथ साथ आपके पास मशीनरी है, आपके पास इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है, तब तो उस चीज़ को आप प्रिविलेंट कर सकते हो, उस चीज़ को प्रमोट कर सकते हो, उससे ज़्यादा प्रोडक्शन कर सकते हो। तो हमारे यहाँ पावर लूम्स भी थे, हमारे यहाँ लूम्स भी थे, इसके अलावा हमारे यहाँ केमिकल industries भी थी। अब अगर आपको कपड़ा पहनते हैं जो भी आप, तो इसमें जो है अगर आप cotton से अगर कोई भी चीज़ देख रहे हैं तो cotton जो है वो तो वाइट कलर का होता है, लेकिन आपको कलरफुल अगर आप कोई कपड़े पहन रहे हैं तो वो भी तो मार्केट में मिलते हैं। तो ये कैसे मिल पा रहे हैं? क्योंकि उन पे क्या होता है कि कई तरह के केमिकल्स यूज किए जाते हैं जिससे इसके ऊपर कलरिंग की जाती है, ब्लीचिंग की जाती है। तो लूम, पावर लूम से आपने कपड़ा तो बना लिया, लेकिन साथ साथ हमारे यहाँ एमपी में बहुत सारी केमिकल industries भी थी, डाइंग इंडस्ट्री भी थी जो कलर डाइंग वगैरह में हेल्प करती थी। तो इसके कारण भी जो है एक बहुत बड़ा स्टेप ये भी रहा कि कारणों में आप बता सकते हैं रॉ मटेरियल, ब्लैक सॉइल का होना, पावर लूम, लूम industries का होना, फिर केमिकल industries का होना, डाइंग industries का होना। साथ साथ अगर हम बात करें तो यहां पर और भी देखा गया कि भाई रेडीमेड रेडीमेड पार्क्स भी हैं। अब अगर आपके पास कपड़ा है, कलरफुल कपड़ा है, तो उसको सिलना भी तो जरूरी है, उसकी टेलरिंग भी होना जरूरी है। तो हमारे पास ऐसे रेडीमेड पार्क्स भी हैं जहां पे इन कपड़ों की सिलाई हो पाती है, तो इस चीजों से भी उनकी भरपाई हो पाती है। तो ये सारी कंडीशंस भी हमारे यहाँ फुलफिल हो रही थी। तो आपको एक एक कंडीशन समझने आ रही होगी कि कैसे cotton textile मिल हमारे इस एरियाज में डेवलप हुई हैं। अगर इंडिया के टर्म्स में हम देख रहे थे तो हमने यहाँ पर बात करी कि भाई इंडिया में कुछ ही जगह पर है, जैसे कि उत्तर प्रदेश में कानपुर है, अहमदाबाद है, सूरत है। तो ये वाला जो पूरा बेल्ट आप देखेंगे तो ये तो आपका cotton प्रोडक्शन के लिए काफी ज्यादा है। आज भी सबसे ज्यादा जो cotton प्रोडक्शन होता है वो गुजरात में होता है, फिर महाराष्ट्र में होता है, एमपी थर्ड नंबर पे। तो ये सारी चीजें जो है रॉ मटेरियल्स के लिए हो गई। तो पहली कंडीशन हमने रॉ मटेरियल मान ली। फिर आपका जो रॉ मटेरियल कहाँ होगा, ब्लैक सॉइल पर होगा, तो दूसरी कंडीशन ब्लैक सॉइल की आपने बता दिया। इसके अलावा लूम और पावर लूम industries थी, इसके अलावा केमिकल industries थी, इसके अलावा रेडीमेड पार्क्स थे जहां पर इन कपड़ों की सिलाई की जा सकती थी। तो ये भी एक वजह बनी जिसके कारण ये industries यहाँ पे ओपन की गई। सर MPPSC की फाइनल आंसर की आ गई है जिनमें तीन क्वेश्चंस डिलीट हुए हैं। देखो MPPSC का जो अभी रिसेंट आया है उसको मैं यहीं पे बता दे रहा हूँ कि आपके तीन क्वेश्चंस जो हैं उसमें उन्होंने डिलीट कर दिया उनको। इसके अलावा पांच क्वेश्चंस जो थे उनके आ, आ, मतलब आंसर्स जो थे उनको भी अपडेट किया है और दो क्वेश्चंस के आंसर्स को चेंज किया है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो कई बच्चों के वो पुराने आंसर्स भी ठीक थे। तो तीन क्वेश्चंस जो डिलीट किए हैं और पांच क्वेश्चंस में से मान लिया जाए कि अगर आपके अभी जो भी आएगी लिस्ट वो 97 से आएगी। अब 97 का मतलब लगभग अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपके मार्क्स चले जाएंगे 194 से आपका कट ऑफ आएगा। अब 194 से कट ऑफ की बात करें तो पिछले बार से अगर कंपैरिजन किया जाए तो पिछले बार 73 कट ऑफ गया था, तो इस बार भी लगभग 70, क्योंकि पेपर काफ़ी इजी था उस हिसाब से, तो 74 75 अभी भी कोशिश है, हो सकता है 73 ही वापस आए। तो 146 से 150 के बीच में I think जो है आपका जो जनरल का कट ऑफ है वो इस रेंज में जाना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे आंसर्स थे जो जिसमें लोगों को doubt था, उन, उस पर MPPSC ने दो दो आंसर्स दे दिए हैं। तो यहाँ पर जो है हम वापस आते हैं, और भी कोई चीज़ होगी तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, उस पर बात कर लेंगे हम। तो देखिए इंडिया के अंदर बहुत सारी industries हैं, cotton textile industry जिसमें इंदौर था, तो हम यहाँ के रीजन ढूंढ रहे हैं कि इंदौर में क्या कंडीशंस थी जिसके कारण यहाँ पर ये industries को डेवलप किया गया। तो एक कारण तो आपको यहाँ पर देखने मिल जा रहा है कि भाई कौन कौन से रीजंस हैं। तो मैंने आपको बता दिया raw material, black soil, loom industry, power loom industries, chemical industries, readymade parks वगैरह। अब देखिए इसके अलावा 2014 की बात करें तो 2014 में एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था जिसको बोलते थे आईपीपी 2014। तो Madhya Pradesh सरकार ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया जिसका नाम क्या था, आईपीपी 14, जिसमें था industrial promotion policy, industrial प्रमोशन पॉलिसी 2014। अब इसमें क्या था, तो इसमें दिए गए थे स्पेशल पैकेज। क्या थे स्पेशल पैकेज? तो इसमें यह था कि भाई कोई भी मध्य प्रदेश में आकर उद्योगों को स्थापित करे, अलग-अलग तरीके के उद्योग स्थापित करे, कोई फूड पार्क आकर यहाँ पे खोल ले, यहाँ पर कोई cotton textile industry खोल ले, कोई स्टील इंडस्ट्री खोल ले, कोई जिंक इंडस्ट्री खोल ले। तो ये सारी चीज़ें जो हैं मध्य प्रदेश सरकार ने 2014 में एक प्रोग्राम लाया गया जिसको इंडस्ट्रियल प्रमोशन पॉलिसी था। और इस इंडस्ट्रियल प्रमोशन पॉलिसी में एफडीआई जो होता है, एफडीआई का मतलब क्या होता है, तो होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में cotton textile को दे दिया गया 100%। कितना दिया गया है? 100% दिया गया है। अब इसका मतलब क्या होता है, तो देखा जाए तो हमारे यहाँ क्या होता है कि अगर जैसे कोई फॉरेन की कंपनी है, अब वो फॉरेन की कंपनी इंडिया आ रही है, इंडिया आने के बाद जो है वो यहाँ पर अपनी इंडस्ट्री सेटअप कर रही है। अगर भारत सरकार ने उसको पूरा का पूरा एफडीआई दे दिया कि वो आकर भारत में कितने परसेंट इन्वेस्ट कर सकती है, मतलब एक कंपनी खोली गई तो उस कंपनी में मान लिया जाए 100 रुपए की वो कंपनी खुली, तो इसमें भारत सरकार के भी कुछ रुपए होंगे। मान लिया जाए कि ये कंपनी कल की डेट में 200 रुपए कमाती है तो भारत सरकार का अगर 20% शेयर है तो चार सौ रुपये चालीस रुपए भारत सरकार के पास भी आ रहे हैं। तो अगर कोई भी निर्णय ये कंपनी लेगी तो उस पर दबाव बनाया जा सकता है। तो एफडीआई इस तरीके से होता है कि भाई कितना आप डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट दे रहे हैं कि वो कितना इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आकर कर सकती है। तो जो cotton textile industries हैं उस पर हमने 100 एफडीआई दे दिया, 100% एफडीआई। तो अब इससे क्या फायदा होगा, और ऐसा क्यों नहीं किया जाता कि हर इंडस्ट्री में 100% एफडीआई दे दिया जाता है, तो इसको भी समझ ले लीजिए 2 मिनट में। तो एफडीआई में कैसा होता है कि मान लिया जाए कि कोई कंपनी है जो मिसाइल बनाती है, अब मिसाइल बना रही है वो इंडिया में, और अगर उसको हमने 100% एफडीआई दे दिया तो हमने उसको अपनी जगह भी दे दी मिसाइल बनाने के लिए, हमारा ही जो है पूरा लेबर भी वहां पे काम कर रहा है, मतलब इंडिया के ही लोग उसमें काम कर रहे हैं, और वो मिसाइल बना दी। कल की डेट में उसकी कोई भी तरह की प्रॉब्लम है उसने इंडिया के ऊपर ही वो मिसाइल चला दी। तो स्पेस प्रोग्राम्स में, डिफेंस प्रोग्राम में कभी भी किसी कंपनी को 100% एफडीआई नहीं दी जाती, लगभग 50% 40% इस तरह की एफडीआई दी जाएगी कि भाई फॉरेन प्लेयर्स आए और अपना एक शेयर लगाकर वो कंपनी को चला लें। लेकिन cotton जो इन्वेस्टमेंट था या मतलब आपका जो cotton textile industry थी, इसमें भारत सरकार और मध्य प्रदेश सरकार दोनों ने ही देखा कि हमारे पास इतना स्कोप है कि यहाँ पर कोई फॉरेन प्लेयर्स आएंगे और यहाँ पर उनको अगर हम मौका देंगे, उसको स्पेशल पैकेजेस देंगे जिसमें करोड़ों रुपए उनको इन industries के लिए जो सब्सिडी के तौर पर दिए जाएंगे, तो ये industries यहाँ पर आकर ज़्यादा खोलेंगे, जिससे यहाँ के लोगों को रोजगार मिलेगा। यहाँ पर textile पार्क स्टैब्लिश करेंगे जिसमें सारी तरह की चीज़ें होंगी, तो लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी होगा, स्टेट का Economy भी बूस्ट होगी, और इस तरीके से जो है आपका industries को भी हम यहाँ पर डेवलप कर सकते हैं। और देखा जाए तो यूरोप के डेवलपमेंट में एक बहुत बड़ा रोल रहा industries का, तो इसलिए हर देश चाहता है कि उसके यहाँ जो industries हैं उनको बहुत ज़्यादा प्रिविलेंट किया जाए, प्रमोट किया जाए। तो 100% एफडीआई भी एक Madhya Pradesh में कारण है जो industries इतनी सारी हैं। तो यहाँ पर इंडस्ट्रियल प्रमोशन पॉलिसी को भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये बात यहाँ तक समझ में आई होगी। इसके अलावा हमारे यहाँ बहुत सारे textile पार्क भी स्टैब्लिश किए गए। अब ये textile पार्क क्या होता है? तो भाई textile पार्क जो होते हैं ये वस्त्र बनाने की जगह होती है। जैसे इंदौर में आप जाएंगे तो इंदौर में एक जगह है इलेक्ट्रॉनिक कॉम्प्लेक्स। इलेक्ट्रॉनिक कॉम्प्लेक्स में कई तरह के इलेक्ट्रॉनिक कॉम्प्लेक्स के ही आसपास आप देखेंगे वहाँ रेडीमेड कॉम्प्लेक्स बने हुए हैं। मतलब वो ऐसे textile पार्क हैं जहाँ पर कपड़ा आ रहा है, कपड़ा सिल रहा है, कपड़े से कई तरह की चीज़ें बनाई जा रही हैं। तो इस तरह के सेटअप्स को भी यहाँ पर काफ़ी प्रमोट किया गया है। इंदौर को तो बहुत ही ज़्यादा इसके लिए जाना जाता है। शुरू में भी मैंने बताया कि कमर्शियल कैपिटल क्यों कहा जाता है। तो एक textile पार्क का होना भी आप इसमें एक रीजन दे सकते हैं। अगला रीजन बता सकते हैं कि इनको सपोर्ट करने के लिए हमारे यहाँ क्या खोले गए, इंस्टीट्यूट्स खोले गए। इंस्टीट्यूट्स में क्या आ जाएगा? तो इसमें इंस्टीट्यूट्स में तीन इंस्टीट्यूट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें एक इंस्टीट्यूट है, एक institute of designing. Institute of designing की बात करें तो ये कहां पर है? तो ये आपको भोपाल में मिलेगा। तो यहाँ आप डिजाइनिंग की पढ़ाई कर सकते हैं। इसके अलावा institute of fashion designing, fashion designing का भी इंस्टीट्यूट है, ये भी कहाँ है? तो ये भी है आपका भोपाल में। इसके अलावा एक और इंस्टीट्यूट है जिसको कहा जाता है Indian Institute of Design Manufacturing, Indian Institute of Design and Manufacturing. अब ये कहाँ पर है? तो ये है जबलपुर में। तो बेसिकली ये industries में जो लोग, मतलब इन इंस्टीट्यूट्स में जो लोग पढ़ेंगे तो पढ़ने के बाद वो और भी तरह के अपने माइंड जो भी थॉट्स हैं या आइडियाज़ हैं इन industries को दे सकते हैं, इन industries में आकर काम कर सकते हैं। तो हमारे यहाँ ये इस तरह का बैकअप इंस्टीट्यूट्स भी हैं। अब देखा जाए तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है कि ये industries के लिए एक रीज़न इंस्टीट्यूट्स तो हैं। अब जब लोग किसी चीज़ के बारे में पढ़ेंगे, अगर फैशन सेंस डेवलप होगा, जो फैशन डिज़ाइनर्स होंगे वो अपना अलग-अलग माइंड्स लगाएंगे और अलग-अलग तरह के फैशंस को डेवलप करेंगे, जो यूथ में काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हो जाएगा। और ये धीरे-धीरे अगर हम ट्रेंड भी देखें तो इसमें एक चीज़ जो बताई जा रही है वो है आपकी डिमांड की। अगर हम आज से 15-20 साल पहले देखें तो इतना डिमांड नहीं था, कपड़ों में एक सादा डिज़ाइन भी हुआ करता था तो लोग उसको खरीदते थे। अब धीरे-धीरे मार्केट में क्या होता जा रहा है, हर डिज़ाइन की कीमत होती जा रही है। जितना अच्छा डिज़ाइन है उतना महंगा जो है वो मार्केट में देखने में मिलता है कि महंगा बिकता है। तो डिमांड भी धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, हर दस दिन में कुछ नया जो है फैशन में आ जाता है। तो ये सारी चीज़ों पर भी रिसर्च चल रही है, तो मार्केट में जो डिमांड अपने आप क्रिएट होती जा रही है। आपको जो पुरानी चीज़ लग रही है या पुराना डिज़ाइन लग रहा है वो आप नहीं खरीद रहे हो, आप कुछ नया खरीद ले रहे हो, तो उसके कारण भी इस industries को आप डेवलप कर रहे हो। तो यहाँ पर जो है डिमांड भी कंटिन्यूसली इससे राइज हो रही है, ये भी एक कारण आप बता सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो चीप लेबर, चीप लेबर तो मैंने लास्ट सेशन में भी बताया था आपको कि भाई Madhya Pradesh में चीप लेबर आसानी से मिल जाता है। राजस्थान की बाउंड्रीज यहाँ से लगती है। अब राजस्थान में तो मोस्टली टूरिज्म होता है, टूरिज्म से पैसा कमा रहे हैं। छत्तीसगढ़ में अगर हम बात करें तो वहाँ पर कुछ कुछ रीजंस हैं जहाँ पर बहुत लोगों प्रॉस्परस हैं, बाकी लोग एम्प्लॉयमेंट के लिए इस तरफ शिफ्ट हो जाते हैं। तो ये रीजंस भी आप दे सकते हैं। गुड आफ्टरनून, बिल्कुल जो भी इंफॉर्मेशन है पूछ लीजिए। Sir I am keep watching your videos, thank you. आप लोगों को वीडियोस अच्छे आ रहे हैं, पसंद आ रहे हैं तो हम लोग जो है बहुत अच्छी बात है। बस ये है कि लेक्चर को शेयर ज़रूर करिए, जितने भी आप लोगों का सर्कल है उसमें इस लेक्चर को शेयर कर दिया करिए कि हम लोगों की ये जो मेंस की सीरीज़ है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और आप लोगों को फ़ायदा हो। तो ये कंटिन्यूस रहेगी, मैंने पहले भी बताया था। और भी कोई तरह के सजेशंस हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा, हम उसके ऊपर भी टॉपिक्स के ऊपर लेक्चर लेकर आएंगे। तो ये जो एक वे है, बस हम इस तरीके से चीज़ें पढ़ रहे हैं कि हम सिंपल वे में हमारे माइंड में चीज़ें जाए और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा आंसर हम लिख पाएँ, अलग अलग रीजंस बता पाएँ कि क्या क्या रीजंस हैं इन चीज़ों के पीछे। तो यही एक पूरा का पूरा माइंड है इस पूरे प्रोसेस के पीछे। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि भाई cotton textile के लिए आप क्या कंडीशन, क्या रीजंस बता सकते हैं कि हमारे मालवा वाले रीजंस में इतनी सारी फैक्ट्रीज, इतनी सारी चीज़ें डेवलप हुई, हुई थी। सर Geography की क्लास डेली लाइए प्लीज़ सर, रिक्वेस्ट है। देखो Geography के एक, हम एक काम करेंगे, देखो यहाँ वाला जो सेशन है ये मेरा रेगुलर सेशन होता है, इसके अलावा सुबह मेरी आठ बजे भी क्लास होती है। कल भी मैंने बताया था कि ये सारी चीज़ें जो मैं यहाँ पढ़ाता हूँ, चाहे मॉर्निंग का लेक्चर होता है, इसमें काफ़ी ज़्यादा हमको जो है बैक एंड पे भी काम होता है। तो ऐसा है कि आप लोगों की बहुत सारी Geography के लिए आ रहा है, मैं भी चाहता हूँ कि मैं Geography पढ़ाऊँ, लेकिन बहुत सारा टाइम अभी निकल नहीं पा रहा है, इसलिए उस पर सेशन मैं नहीं ले पा रहा हूँ। बट हम इस तरीके से चीज़ें करेंगे कि हमारा जो मेंस वाला है, कुछ एमपी के टॉपिक पढ़ने के बाद मैं इसी में आपको कुछ Geography के भी जो पार्ट्स हैं, जैसे फिजिकल Geography, वर्ल्ड Geography, कुछ कुछ टॉपिक्स यहाँ पे डिस्कस कर दूंगा, जिससे दोनों ही चीज़ें आपकी बैलेंस हो जाएं। तो अभी मैंने ये सेशन अभी लगभग दो वीक से ही मैं ये पढ़ा रहा हूँ। इसके अलावा एक जो सेशन है मेरा मॉर्निंग में डेली होता है, उसके पीछे भी हमको काफ़ी रिसर्च करना होता है। जैसे मॉर्निंग में रोज़ाना, जैसे आज ही आप देखेंगे तो बायोलॉजी के ऊपर हम पढ़ रहे थे, हम फिजिक्स का भी सेशन आता है। आज दिन में दो बजे आपने देखा होगा साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में भी एक सेशन आता है।
अब ये सारी चीज़ें क्रिएट करनी पड़ती हैं, ऐसा नहीं है कि अपने आप बनी मिल जाती हैं, कोई हमको बहुत ज़्यादा कोई बैक टीम वर्क कर रही है, सारी चीज़ें हम लोगों को ही बनानी होती हैं, तो इसलिए थोड़ा सा उसमें डिले होता है, लेकिन कोशिश रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा और भी इन सेशंस को एक्सटेंड कर दें। बट हम ये नहीं चाहते कि कोई एक सेशन चालू हो जाए फिर उसको हम बीच में बंद कर दें। अगर कोई चीज़ चल रही है तो वो रेगुलर बेसिस पे चलते रहे, इसी कोशिश से सारे सेशंस डिज़ाइन किए गए कि कोई सेशन बीच में ना रुके। तो इसलिए मैं आपको फेक प्रॉमिस कर दूं कि मैं दो दिन क्लासेस लूं, उसके बाद मैं कंटेंट ना क्रिएट कर पाऊँ, उसके बाद वो क्लास पूरी ना हो, तो वो एक बहुत ज़्यादा इंटरप्शन होता है आप लोगों की पढ़ाई के लिए भी, मेरे लिए भी। तो इसलिए हम एक एक करके स्टेप ऐसे रख रहे हैं कि ताकि आसानी से जितने सेशंस प्रॉमिस किए गए हैं वो से, सेशंस कहीं से भी ब्रेक ना हो। आ, क्या आप सारे टॉपिक कवर करेंगे? देखो एमपी के टर्म्स में तो देखा जाए तो सारे टॉपिक्स ही मैं कवर करूंगा। इसके अलावा मैं जो टॉपिक्स ले रहा हूं उसमें मैं साइंस पढ़ा रहा हूं, जिसमें साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आप पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, लगभग उसमें सत्तर अस्सी वीडियो मैं पढ़ा चुका हूं तीनों सब्जेक्ट के मिलाकर। इसके अलावा साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो है वो मैं पढ़ाऊंगा, Geography मैं पढ़ाऊंगा। इसके अलावा एमपी से जो भी चीज़ें हैं, एमपी का पूरा का पार्ट ये मैं पूरा पढ़ाऊंगा आपको। तो ये इस तरीके का डिज़ाइन रहेगा। और कोई इश्यूज हैं तो वो बताइए। Geography वाला इशू मेरे पास आ रहा है, मैं उस पर भी बिल्कुल वर्क करता हूं कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें दे पाएँ, लेकिन एक प्रॉपर फॉर्मेट में दे पाएँ हम। Sir please can you teach paper one two three completely? बिल्कुल बिल्कुल, पेपर वन टू थ्री हम बिल्कुल इसको कवर कर ही रहे हैं। जैसे मैंने आपको देखा होगा जब ये सेशन स्टार्ट किया था, और इससे भी पुरानी जो हमारी प्लेलिस्ट है उसमें मैंने यूनिट वन को बहुत ज़्यादा कवर किया है, जिसमें मैंने बघेल पढ़ाए थे आपको, होलकर्स पढ़ाए थे। तो ये बड़ी बड़ी डायनेस्टी सीधे तीस नंबर की हैं। मैंने इसके अलावा पोस्ट इंडिपेंडेंस में आपका जो रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स था इंडिया के टर्म्स में भी उसको भी पढ़ाया हुआ था। इसके अलावा पेपर टू से हमने सीएम्स वगैरह जो थे उनको पढ़ा हुआ था, हाई कोर्ट्स के जजेस पढ़े हुए थे। इसके अलावा यूपीएससी को भी मैंने यहाँ पे पढ़ाया हुआ है, यूपीएससी जो हमारे यहाँ है, state PSC से रिलेटेड है, एनजीटी वगैरह, ऐसे कई Polity के भी यूनिट्स मैंने की हुई हैं। और साथ साथ अभी मैं थोड़ा सा geography of MP and polity of MP के टॉपिक्स को कवर कर रहा हूँ, जो आपका पेपर टू का मतलब पेपर वन का पार्ट बी के अंदर है और पेपर टू का के अंदर जो इकोनॉमिक्स वाला पार्ट है जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है, उन चीज़ों को हम यहाँ डेली बेसिस पे कवर कर रहे हैं। सर जीपीएससी के लिए भी बिल्कुल, देखो कई ऐसे टॉपिक्स होते हैं जैसे स्टेट स्पेसिफिक छोड़कर जो टॉपिक्स हैं। अब जैसे आपको कोई भी जगह पे, आप किसी भी जगह पे industries के रीजंस लिख रहे हो, जैसे हम ये चीज़ें पढ़ रहे हैं, तो ये ऐसा नहीं है कि जब आप इंडियन industries के लिए बात कर रहे हो, जैसे यही रीजन जब आप यहाँ पर किसी अहमदाबाद के लिए दोगे तो अहमदाबाद के लिए भी यही होगा कि वहाँ पर cotton ज़्यादा होता है, गुजरात में cotton प्रोडक्शन ज़्यादा है, तो इसलिए वो industries वहाँ सेटअप की गई हैं। चीप लेबर की भी बात की जा सकती है। तो ये कई ऐसी चीज़ें हैं जो आप हर आंसर्स में लोकेशन के हिसाब से लिख सकते हो। तो हम एक जनरलाइज वे में ही इसको जो है डील कर रहे हैं, तो उस तरीके से आप लोगों को आंसर्स लिखने हैं।
तो देखिए आगे बात करते हैं, तो इतनी बात समझने आ गई होगी कि क्या-क्या रीजंस आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो रीजंस बताए इन रीजंस में सबसे पहले आप रॉ मटेरियल बताएंगे, फिर ब्लैक सॉइल को बताएंगे, इसको रेगुर सॉइल ही कहा जाता है, cotton सॉइल ही कहा जाता है, बहुत ज़्यादा cotton इसमें प्रोडक्शन होता है। पावर लूम्स यहाँ पर है, लूम्स का प्रोडक्शन है, केमिकल industries थी, रेडीमेड पार्क्स वगैरह थे। इसके अलावा सरकार ने भी पॉलिसीज चालू की गई थी, जैसे इंडस्ट्रियल प्रमोशन पॉलिसी जिसमें स्पेशल पैकेजेस दिए गए थे, एफडीआई दिया गया cotton textile industries को 100%। इसके अलावा textile पार्क सेटअप किए गए, कई तरह के इंस्टीट्यूट सेटअप किए गए, जैसे institute of design, institute of fashion, institute of design and manufacturing, ये जबलपुर में, दो भोपाल में है। इसके अलावा डिमांड भी जो लोगों की है वो धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, तो इसके कारण भी ये industries काफ़ी बूम हो रही है। लोगों को रोजाना जो है आप देखेंगे सेलिब्रिटीज़ तो एक दिन जो कपड़े पहन लेते हैं वो दूसरे दिन नहीं पहनते हैं, तो इतने सारे अगर वो कपड़े पहनते होंगे तो ये धीरे धीरे ट्रेंड लोगों को भी देख, अब सेलिब्रिटीज़ को लोग फॉलो करते हैं तो वो भी चाहते हैं कि उनके भी वार्डरोब में बहुत सारे कपड़े हों, तो वो भी जो चीज़ है कहीं ना कहीं इन industries को प्रमोट करता है। ये भी एक सच्चाई है कि हमारे भारत में ऐसे भी लोग हैं जो एक समय का खाना नहीं खा पा रहे हैं, कपड़े तो दूर की बात है, लेकिन ये industries भी धीरे धीरे जो है बूम कर रही हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि भाई जो textile industries है उनका तो प्रमोशन हो रहा है, लेकिन जो एकदम cotton बेस्ड है उनमें थोड़ा सा डिक्लाइन भी आया है, क्योंकि आज की डेट में क्या है भाई cotton का जो कपड़ा होता है वो थोड़ा महंगा बिकता है, लेकिन अगर हम सिंथेटिक कपड़े की बात करें तो सिंथेटिक कपड़ा आपको बहुत सस्ता मिल जाएगा। आपको मार्केट्स में ऐसा भी मिलेगा कि कई जगहों पे जो है आपको पचास पचास सौ सौ रुपए में कई कपड़े मिल जाते हैं, तो वो जो होते हैं वो सिंथेटिक के बने होते हैं, तो सिंथेटिक जो है सस्ता मिल जाता है, तो इसके कारण कहीं ना कहीं cotton को जो है सप्रेस किया गया है। तो आप इसके डिक्लाइन के भी एक रीजंस में ये बता सकते हैं कि भाई cotton का प्रचलन थोड़ा सा कम हुआ है, क्योंकि सिंथेटिक कपड़े जो होते हैं वो शाइन ज़्यादा करते हैं, उनका चीप कॉस्ट होता है, तो लोग उनकी तरफ ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन cotton जो होता है वो आपका लॉन्ग टर्म रहता है, वो बनता है एकदम नेचुरल जो है फाइबर है। और रेयॉन की बात करें, आपका सिल्क के भी कई तरह के सब्सटीट्यूट्स आ गए हैं, तो वो सिंथेटिक कपड़ों का भी चलन अभी मार्केट में है। तो इन सारे तरह से आप रीजंस बता सकते हैं। MPPSC का बैच देखो, MPPSC के लिए अभी जो रिसेंटली अभी बैच आएंगे तो वो मैंने अभी बताया कि उस पर बैक एंड पे बहुत सारा वर्क चल रहा है। मैं भी बहुत सारी क्लासेस अभी जो पेड हमारे कोर्सेस हैं उन पे भी चल रही है हमारी, जैसे ही वो चीज़ें कंप्लीट होंगी हम आपको बता देंगे। इसके अलावा Polity पे कह रहे हैं, Polity के ऊपर भी जो टॉपिक्स हैं उन पे भी मैं क्लास ले लूंगा, don't worry. तो देखते हैं, तो अब ये रीजंस हो गए। अब एमपी के अंदर भाई किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ था इस पर भी थोड़ी सी बात करते हैं। तो भाई एमपी में जो सबसे पहला मैंने आपको बताया था कि इंडिया में सबसे पहला जो प्लांट खोला गया था वो 1818 में खोला गया था। कहाँ पे? फोर्ट ग्लोस्टर में, बंगाल के अंदर, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं रहा। फिर सीएन सीएन दीवार जो साहब थे उन्होंने मुंबई में खोला और काफी ज्यादा प्रिविलेंट रहा, काफी सक्सेसफुल रहा वो प्लान। तो ऐसे ही एमपी के अंदर कहाँ पे ओपन किया गया था? नेपा नगर में, बुरहानपुर में।
लेकिन ये भी सक्सेसफुल नहीं रहा था। ये कब की बात है? 1906 की। तो 1906 में ताप्ती जो है मिल जिसको कहा जाता था या नेपा नगर मिल कहा जाता था, इसको ओपन किया गया था। उस समय ये सक्सेसफुल नहीं हुई थी, लेकिन बाद में यहाँ पर डेवलपमेंट कर दिया गया था। आज भी यहाँ पर बुरहानपुर में जो है आपको मिल जाएगी cotton textile मिल। इसके बाद जो है इंदौर जो था, यहाँ पर मालवा मिल खोली गई थी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट मिल थी। 1907 की बात की जाए तो 1907 में ये मिल को ओपन किया गया था। तो इंदौर में मालवा मिल, इसके अलावा दो मिल यहाँ पर और हैं, जिनमें क्या नाम है, एक स्वदेशी मिल और एक कल्याणमल मिल। तो सबसे पहले आपको मैंने बता दी बुरहानपुर में जो अनसक्सेसफुल रही थी, बाद में फिर इस पे काम किया गया था, इसको सक्सेस बनाया गया था। लेकिन उस समय 1907 में मालवा के अंदर, मतलब मालवा का ही इंदौर है, इंदौर में कौन सी मिल खोली गई, मालवा मिल, इसके अलावा स्वदेशी मिल और कल्याणमल मिल। ये तो आपका ये दिख रही है मोस्टली industries किस वाले बेल्ट में है, आपके वेस्टर्न एमपी में। तो पूरा का पूरा वेस्टर्न एमपी इसके लिए, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे तो ये पूरा बेल्ट जो है यहाँ पर जो कहा जाता है cotton का प्रोडक्शन बहुत होता है। खरगोन की बात कर लें, बड़वानी की बात कर लें, खंडवा की बात कर लें, ये पूरा रीजन cotton बेल्ट है। तो इसके कारण यहाँ पर रॉ मटेरियल बहुत अच्छा होता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो उज्जैन में भी एक मिल खोली गई। उज्जैन में जो नाम था उसका नाम था हीरामल। तो उज्जैन में हीरामल नाम की एक मिल खोली गई थी। इसके बाद बात करें तो यहीं पर भोपाल, ये जो रीजन है आपका उज्जैन में, यहाँ पर एक और मिल थी जो cotton सीड एक्सट्रैक्शन प्लांट था। cotton के सीड से एक्सट्रैक्ट करके, मतलब उसके बीच से एक्सट्रैक्ट करके एक प्लांट बनाया गया था, ये भी आपका उज्जैन में था। तो देखिए सबसे पहला मैंने आपको बता दिया बुरहानपुर वाला 1906, फिर 1907 में क्या हुआ तो मालवा मिल खोली गई। बाकी इंदौर में कल्याणमल मिल और स्वदेशी मिल है। उज्जैन के अंदर हम बात कर रहे हैं तो आपकी कौन सी है, हीरामल मिल और cotton सीड एक्सट्रैक्शन मिल है। इसके अलावा भोपाल के अंदर अगर हम बात करें तो यहाँ पर द न्यू textile है। तो ये जो है हमारे यहाँ कुछ मिल्स हैं जो यहाँ पर वर्क करती हैं। तो इनमें अगर देखा जाए तो इसकी अगर लिस्ट की अगर हम बात करें तो कौन-कौन सी मिल हो गई, तो कल्याणमल मिल ये 1934-35 में कहाँ खोली गई थी, इंदौर में खोली गई थी। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो देख लीजिए यहाँ पे ये जो है कल्याणमल मिल है 1934-35 में इंदौर में। इसके अलावा स्वदेशी मिल मैं आपको बताई 1928-29 में इंदौर में ओपन की गई। इसके अलावा मालवा की बात करें तो ये 1907-98 में थी। तो ये एमपी का फर्स्ट सक्सेसफुल जो था प्लांट, इसकी बात की जाएगी। ये कहाँ है, इंदौर में। तो इंदौर में हमने ये तीन मिल को ही देखा, यहाँ पर देखेंगे आप तो ये तीन मिल कौन कौन सी हैं, कल्याणमल मिल, मालवा मिल और स्वदेशी मिल। तो यहाँ पर हम यही बात कर रहे हैं ये तीनों मिलों की। इसके अलावा हीरामल मिल कहाँ है, तो ये उज्जैन में खोली गई थी 1934-35 में। इसके अलावा न्यू textile जो है ये 1938-39 में भोपाल में खोली गई थी। इसके अलावा ताप्ती, जिसको बुरहानपुर नेपा नगर वाली जो है ये 19067 में स्टार्ट किया गया था। ये फर्स्ट था लेकिन उस समय अनसक्सेसफुल रहा था, बाद में इस चीज़ को कन्वर्ट किया गया और आज बुरहानपुर के घर घर में पावर लूम है, कपड़ा बना लिया जाता है। इसके अलावा cotton seed solvent extraction seed जो है ये 1963-64 में कहाँ खोली गई? उज्जैन में। तो हमारे वेस्टर्न एमपी में ही मेजर industries का पूरा बोलबाला है। और अगर हम बात करें कि अभी वर्तमान में ये तो मेजर है, टोटल कितने बोल सकते हैं, तो टोटल cotton मिल्स में आप बता सकते हैं कि भाई एमपी के अंदर जो टोटल cotton मिल्स हैं उनका काउंट है 65 और ये industries काफ़ी तेज़ी से जो है बढ़ रही है, जिसकी जिसकी एक बहुत बड़ी वजह है यहाँ पर आने वाली डिमांड। तो डिमांड इस इन industries की कंटिन्यूस है, मतलब कंटिन्यूस डिमांड है। कपड़ा तो पहनता ही इंसान, इंसान की जो बेसिक एम्यूनिटीज़ या बेसिक ज़रूरत है जिसमें बोला जाता है रोटी कपड़ा मकान, तो भाई हमें जो है रोटी मतलब बेसिकली हमें फूड चाहिए, तो फूड हमें खाना ही है। इसके अलावा रहने के लिए शेल्टर चाहिए, हैबिटेट चाहिए और वैसे ही पहनने के लिए कपड़े चाहिए। तो ये industries कभी नहीं बंद हो सकती क्योंकि ये बेसिक ज़रूरत है इंसानों की। लेकिन इन इन industries को प्रमोट करने के लिए सरकार को प्रॉपर मॉनिटरिंग करना, इन जगहों के रॉ मटेरियल्स की प्रॉपर सप्लाई करना, वाटर फैसिलिटीज़ को प्रोवाइड करना, इलेक्ट्रिकल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना, चीप लेबर को प्रोवाइड करना और जो इनके लिए रॉ मटेरियल्स चाहिए उनकी प्रॉपरली जो है सेगमेंटेशन होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें आप जो है आंसर राइटिंग में बता सकते हैं। तो यहाँ पर जो है कल का क्वेश्चन देख लेते हैं, ये चीज़ तो यहाँ पर आ गई होगी आपको समझने। अगर कोई doubt है तो जल्दी से मुझे पूछिए। कल का क्वेश्चन मैंने दिया था कि what is weight losing industries, और दूसरा क्वेश्चन था write and detail about the sugar industries of MP. ये कल का क्वेश्चन था, कई बच्चों ने लिखकर भेजा था, जिनमें ये एक आंसर आया था मैंने, जिसमें write in detail about the sugar industries, इसमें लिखा है if if it is an agro agriculture based industries, 65% of the total sugar cane area of MP is in Narsinghpur. ये पॉइंट बहुत अच्छा लिखा है। And the term dash sugar bowl of Madhya Pradesh, it's it's comes under the weight losing industries, ये भी एक अच्छा पॉइंट है। और 26 district of Madhya Pradesh comes under this. तो ये मैप बनाया हुआ है, बहुत अच्छे से मैप बन रहे हैं, सभी बच्चे मैप्स जरूर बनाएं क्योंकि 11 मार्कर में मैंने आपको बताया इंट्रोडक्शन तो दें आप साथ में, बीच में जब बॉडी में मैप को जरूर यूज करें। It is the second largest industries of MP. इसके अलावा ये थ्री मार्कर वाला जो क्वेश्चन था, weight losing industries raw materials are relatively heavier than the finish product. बिल्कुल शुगर industries को आप बता सकते हैं, लेदर industries भी इसमें एग्जाम्पल हो सकता है। इसके अलावा weight gaining industries are relatively lighter than the finish products. जहां पर भी आपकी पैकेजिंग हो जाती है ना, जहां पर आप पैकेजिंग कर देते हैं वहां पर हो जाती है वेट गेन हो जाता है। तो पैकेजिंग industries में मोस्टली होता है। एंसिलरी industries की बात करें, जैसे ऑटोमोबाइल के अलग अलग पार्ट्स आए एक जगह मिली और वो जो है आपका एक ऑटोमोबाइल डेवलप हो गया, तो उनको एंसिलरी industries कहा जाता है।
industries के भी और आगे मैं टाइप्स पढ़ाऊंगा तो चीज़ें आपको बता दूंगा। इसके अलावा एक क्वेश्चन का आंसर ये भी आया था मेरे पास शुगर फॉर्मेशन में, तो यहाँ पर इनको वॉश किया जाता है, कट किया जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन का पार्ट की कमी थी, तो थोड़ा सा एक छोटा सा इंट्रोडक्शन लिखिए कि भाई किस industries के अंदर आती है, फिर ये चीज़ आप स्टार्ट कर दीजिए। फैक्टर्स बहुत अच्छे लिखे हैं, फिर सारी industries को यहाँ पर बताया हुआ भी है, मैप भी यूज किया हुआ है, फैक्टर्स फॉर अनसक्सेसफुल भी बताया हुआ है। इसके अलावा ये sugar industries in MP is one of the largest significant sector of India, many sugar mills are not at work, ये भी रीजन सही दिया हुआ है। इसके अलावा वेट लूजिंग industries की भी डेफिनेशन सही है थ्री मार्कर में। तो और भी बच्चे जो हैं वो आंसर्स लिखकर ज़रूर भेजिए। कई बच्चे जो हैं लिख रेगुलर आ रहे हैं, कई लोगों के कुछ दिन आते हैं कुछ दिन रुक जाते हैं, तो वो भी रेगुलर हो जाएं। और भी कोई तरह की प्रॉब्लम्स आ रही तो वो भी मुझसे पूछ ही लीजिए। कई बच्चों के अभी मैंने मेल पे रिप्लाई नहीं दिए हैं, लेकिन आज या कल में मैं उनको भी रिप्लाई कर दूंगा, तो डोंट वरी अबाउट दैट। आज का जो क्वेश्चन है उसको भी लिख लीजिए कि explain about the cotton textile, cotton textile industries of MP, Madhya Pradesh के सूती कपड़ा उद्योग के बारे में बताइए। और ये क्या लिखना है आपको, इलेवन मार्कर लिखना है। तो देखिए इस आंसर को थोड़ा सा मैं आपको बता दे रहा हूं कि किस वे में लिखेंगे। सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन लिखेंगे। इंट्रोडक्शन में क्या लिखना होगा, परिचय में क्या लिखना होगा, तो सबसे पहले आप बताइए इस industry के बारे में कि भाई ये industry क्या है। तो ये एक ऐसी industry है जो किसके अंदर आती है, तो एग्रो बेस्ड में आती है। एग्रीकल्चर का प्रोडक्ट है cotton, और cotton के अंदर आती है, जो कि आपका इंडिया के लेवल में सबसे ज़्यादा cotton प्रोडक्शन जो होता है उसमें कौन है, तो उसमें गुजरात है, फिर महाराष्ट्र है, फिर एमपी है। तो ये पॉइंट जरूर बता दीजिए कि थर्ड लार्जेस्ट है, इंट्रोडक्शन में ही बता दीजिए। इसके अलावा इसमें वेस्टर्न एमपी के अंदर जो इंदौर वाला रीजन है, जिसको हमारी कमर्शियल कैपिटल कहा जाता है, जो व्यावसायिक राजधानी है हमारी, मिनी बॉम्बे जो कहा जाता है, वो इन्हीं चीज़ों के कारण कहा जाता है कि भाई इंडिया के अंदर जो मेजर मेजर सिटीज़ हैं, कानपुर, अहमदाबाद, सूरत, मुंबई, कोयम्बटूर, मदुरई और इंदौर, ये सारी जगह जो है cotton textile की ज़रूरी हैं। तो शुरुआत में आप प्रोडक्शन के बारे में और ये किस industry से बिलोंग करता है उसके बारे में बताइए। उसके बाद एमपी के अंदर जो cotton textile industries हैं उनके रीजंस लिखिए कि भाई क्या रीजंस हैं यहाँ पर होने के, तो एक एक फैक्टर्स पर यहाँ पर बताइए। उसके अलावा एक मैप बनाइए, उस मैप के अंदर सारी industries की लोकेशन बता दीजिए, फिर इसका कंक्लूजन भी दे दीजिए। एक पॉइंट जो है कंक्लूजन के अंदर, निष्कर्ष के अंदर ये भी डालिए कि धीरे धीरे इन industries की डिमांड भी कम हो रही है। क्यों कम हो रही है? क्योंकि हम सिंथेटिक चीज़ों पर ज़्यादा जा रहे हैं। तो इस तरीके से आप एक कंक्लूजन में ये बताइए, और दूसरा आप ये इसका प्लस पॉइंट भी बताइए कि ये industries एवरग्रीन industries है, क्योंकि ह्यूमन की बेसिक नीड्स के अंदर ये industry आती है। बेसिक नीड्स जो मैंने बताया कि हमारी जो एकदम बहुत ज़्यादा ज़रूरतों के अंदर रोटी कपड़ा मकान आता है, हमें खाना खाने के लिए चाहिए, कपड़े पहनने के लिए चाहिए, तो हम जब तक रहेंगे, जब तक ह्यूमन हैबिटेशन यहाँ पर रहेगा, तो उसको ये industry से जो मिलता हुआ प्रोडक्ट है वो हमेशा यूज़ कर सकते हैं।
आ, समर, आप जो भी आगे मतलब आ, ये क्वेश्चन आप मुझसे जो है आ, कोई भी सोशल मीडिया हैंडल्स पे आप मुझसे पूछ लीजिएगा, वहाँ पर अपन इस चीज़ पे बात कर लेंगे। ग्रेजुएशन अगर आपका चल रहा है तो कौन सी स्टेट में आपका कितना लेवल है, क्या कि किस तरह के आपके पास सोर्सेस हैं, उसके बाद एक बार डिस्कशन करने के बाद उस चीज़ को कर देंगे। हमारे जो है नेक्स्ट वीक से जो भी पेड वाले जो हमारे बच्चे हैं उनके लिए भी एक नया जो है सेगमेंट स्टार्ट हो रहा है, वो मैं बताऊंगा कि क्या चीज़ें हो रही हैं। तो जिनमें कई ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनकी क्यूरीज होती हैं तो उनको भी हम वहाँ पर ले लेंगे। तो डोंट वरी, मैं आपका क्वेश्चन तो समझ रहा हूँ, लेकिन अब उसमें थोड़ी सी और डिटेल करनी पड़ेगी। तो अभी तो लेक्चर चल रहा है, उसके बाद आप मुझे मेल पे ये जो है अपना जो भी क्वेश्चन हैं, मतलब अपना जिस ईयर में आप पढ़ रहे हैं, अभी आपने मतलब क्या-क्या कितने लेवल तक पढ़ा हुआ है, वो भी चीज़ आप एक बार बता देंगे तो उस तरीके से मैं आपको गाइड कर दूंगा। ठीक है, और कोई क्वेश्चंस हैं आज के लेक्चर से? ये आंसर सबको लिखकर भेजना है, इसका स्क्रीनशॉट लिख ले लीजिए और आराम से बैठिए, सारी चीज़ें जो मैंने बताई है इस लेक्चर को एक दो बार फिर देख लीजिए कि कहाँ पे कौन सा पॉइंटर कहा गया है। इससे पहले जो पुराने लेक्चर हैं उनको भी देख लीजिए, क्योंकि हमने हर लेक्चर में कुछ ना कुछ ऐसे पॉइंट्स पढ़े हैं जिसमें आप आंसर तो आसानी से लिख ही सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा रट्टा नहीं मारना है, बस दिमाग में ऐसे पॉइंट आपके बैठ जाएंगे। तो दो तीन बार इस लेक्चर को रिवाइज कर लीजिए, पुराने लेक्चर्स को भी देख लीजिए, तो उससे आसानी रहेगी कि भाई हम जब आंसर लिख रहे होंगे, अगर हमें फॉरेस्ट बेस्ड industries ही आ जाएगा तो कुछ कुछ पॉइंटर्स हम यहाँ से उठा लें, एग्रो बेस्ड में आ जाएगा तो जैसे एग्रो बेस्ड में मैंने आपको एक industry पढ़ाई थी जैसे फूड प्रोसेसिंग industries, आज जैसे मैंने पढ़ाया आपको cotton textile industries, फॉरेस्ट में हमने पेपर industries को पढ़ा हुआ था। तो ऐसे हमारे पास कॉम्बिनेशन हो गए, जैसे शुगर industries की भी बात की थी हमने लास्ट लेक्चर में। तो इस तरीके से सारी चीज़ों का कंबाइनली आप पढ़िए और उनसे एक कंक्लूजन निकालकर थोड़े थोड़े पॉइंटर्स धीरे धीरे ऐड करते चलिए, तो आपके पास भी धीरे धीरे नए नए पॉइंटर्स आएंगे। और भी कोई दिक्कत होगी तो उस पर भी हम आगे बात कर लेंगे। तो होप यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर होंगी। आंसर लिखकर कहाँ भेजना है तो इस मेल आईडी पर आपको आंसर भेजना है। इसके अलावा इस लेक्चर की पीडीएफ यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लेंगे। और भी कोई तरह के क्वेश्चन हैं सोशल मीडिया हैंडल्स पर मुझसे जुड़ लेंगे और क्वेश्चन पूछ सकते हैं, पीडीएफ ले सकते हैं। Thank you very much for watching this. Have a great day.